दो महिने पानी नको पीते हो गया है और क्या फायता हुआ है पानी से हम आपको दिखाना चाहते हैं और सुनाना चलाया तो द्यायपिस फोनार मर गुआ तो आपकर कराया मैं ने उसके बाद आपकर करें बाद च्छा महने बाद इनका सब कुछ बढ़िया था लेवल चल रहा था अचानक से सुगर बढ़ा जब अचानक से उड़ा तो इनको काफी बिमारी आने सुरू हो गई जैसे कि है अ मैं उनके पास किया कि आप सबसे पहले जाज कराइए यह तीन जाज होती है जो कि थायराइड की जाज है बिलकुल तो मैंने वह किया और उसके कराने के बाद इनकी कंडिक्शन थोड़ा ज्यादा क्रिक्टी था और गले में हलागा 20 में गाठ भी था गाठ के वज़े से इनक तो जो कि मैं आपको जाज की रिपोर्ट भी दिखा सकता हूँ जो जाज करने में हमारा ब्रट का जाज यह आया था आप दे सकते हैं T3 6.50 और T4 20 और TSS 001 जो कि सबसे लेवल डाउन था इतना डाउन होने का मतलब है कि पेसेंट ना बोल पाएगा ना तो कुछ और नहीं कुछ दवा निगल सकता है शिर्फ लिक्वेट ही उसके मूँ के द्वारा जा सकता है अन्य था मैडम को यह मैंने रिपोर्ट दिखाया डाक्टर सर्था बजाज को उनको मैंने रिपोर्ट दिखाने के बाद उन्हाने रिफर कर दिया लखनों के लिए पीज यह जब गया तो हां पर माता जी का सकाइन हुआ गले का इसकाइन आप देख सकते हैं अच्छी तरीके 6.1 जो कि भरपूर यानि चारों तरफ से ग्रसित कर चुका था गाठ बन गई है गाठ बन गई है इसे जो है कि न तो दवा खा पा रही थी न तो बोल पा रही थी यानि इ हमारे मित्र हैं मिस्टर प्रेम भाई उनके यहां से हम पानी का सुने थे बहुत प्रकाशन था पानी का कंगन वाटर जो कि उन्होंने बताया कि बहुत लाबदायक है उन्होंने हाऊसला भी दिया कि आप इसे पिलाइए इससे फायदा होगा तो हमने कहा कि ठीक है हर तरफ सहार चुके थे हम डाप्टर आप पेट के लिए बोल दिया था आप पेट भी नहीं करा सकते थे जो कि यह सबसे रिक्सी है गले का प्रिशन सबसे ज्यादा रिक्सी है तो मैं दो महिने से कंगन वाटर यूज कर रहा हूं जो कि दवा खिलाने के रूप में मैं सेवन पीएस क यूज कर रहा हूं और आज दो महिने बाद हमारा यह रिपोर्ट आया है जो कि बहुत ही खुजहाल रिपोर्ट है आप देख सकते हैं T3 एकदम नार्मल है 0.94 और यह T4 आपका 2.12 है और TSS 006 जो कि बढ़ गया आप बता सकते हैं कितना अच्छा कंडिशन है और हमारे मां क आपके चेहरे पी काफी मुष्कान भी है आज वह बोल पाले रहे हैं इस पानी समको काफी लाब दायक मिला एक महिने पीच्छे हुआ बिल्कुल आराम हो जा दो महिने में बिल्कुल ठीक हो गई चलने का सकती नहीं थी चलने लगी खाने भी लगी उठने बेटने लगी इ पानी पिलाने के पहले जब मैं मा को शुरू-शुरूम दिखाया तो पानी पिलाने के पहले मा का वेट जैसे डे-वाई-डे करके थोड़ा-थोड़ा 100-200-400 ग्राम घटता ही जा रहा था तो वेट जब घट रहा था इनका वेट 30 तक आ चुका था अच्छा इतना कम वेट कि यह बेट पे लेट जाती तो इधर उधर हिल भी नहीं पाती थी इतना ज्यादा कमजोर हो गई थी तो आज यह कंडिशन है कि इस समय इनका वेट 45 के उपर है आज अपने समय उठ ले थे हैं चले रही है इससे अच्छा हम क्या बता सकते हैं यह हम करते हैं यह दवा के सा अगर आप पानी का प्रयोग करें तो ज्यादा बेनिफिट है बहुत बढ़ी है ओके आपको दिखने लगे हैं आपका कंट्रोल हो गया आपका बिल्कुल नारमल हो गया जितनी समस्यां थू आज बिल्कुल ठीक हैं लगभग जी ओके